न्यूनतम समर्थन मूल्य को हम कानून का दर्जा देंगे, लेकिन आज तक उन्होंने नहीं दिया। किसानों का कर्जा माफ करेंगे, उन्होंने किसानों का कर्जा माफ नहीं किया। बिजली बिल जो प्रस्तावित है उसे वापस लेंगे, अभी तक नहीं किया। मजदूरों के खिलाफ जो कानून उन्होंने बनाया था उसको रद्द करेंगे, वो उन्होंने रद्द नहीं किया। इसलिए पूरा भारत बंद है, गांव में हड़ताल है, उद्योग में हड़ताल है।
हम केंद्र सरकार से मांग करते हैं कि जो ट्रेड यूनियन के लिए मजदूरों का 4 श्रम कानून लाया है उसको वापस ले लो, पुरानी पेंशन योजना को लागू करो, किसानों की जो समझौते हुए हैं उसको लागू करो।
देख रहे हैं न्यूज़ 24। आप देखिए हमारे पीछे जो आप बैनर लेके लोग देख रहे हैं, सबसे पहले आपको बैनर दिखा रहे थे विजुअल के माध्यम से कि आप समझ पाए कि आखिर ये हड़ताल किस चीज़ का है। उसके बाद आपको हम बातें करवाएंगे कुछ लोग से और जानेंगे कि क्या कारण है।
जो किसान मजदूरों का काम करेगा वही दिल्ली में राज करेगा। narendra modi पूरी तरह से मजदूर किसान विरोधी हैं। किसानों के बारे में उन्होंने वादा किया था न्यूनतम समर्थन मूल्य को हम कानून का दर्जा देंगे, लेकिन आज तक उन्होंने नहीं दिया। किसानों का कर्जा माफ करेंगे, उन्होंने किसानों का कर्जा माफ नहीं किया। बिजली बिल जो प्रस्तावित है उसे वापस लेंगे, अभी तक नहीं किया। मजदूरों के खिलाफ जो कानून उन्होंने बनाया था उसको रद्द करेंगे, वो उन्होंने रद्द नहीं किया। इसलिए पूरा भारत बंद है, गांव में हड़ताल है, उद्योग में हड़ताल है, सब लोग आज सड़कों पे हैं, जुलूस में हैं। मोदी जी किसानों मजदूरों का काम कीजिए, अगर आप नहीं कीजिएगा तो 2024 में आपकी विदाई तय है, आप हारिएगा। यही बात कहने के लिए।
पहले भी आप लोग गर्दनी बाग में धरना दिए थे कुछ दिन पहले।
हाँ जी, 26, 27, 28 नवंबर को पूरे देश में हर राज्य के राजधानी में महापड़ाव लगाया गया था। आज हालत ये हमारी कि देश की सुरक्षा के लिए चाइनी बॉर्डर और पाकिस्तान के बॉर्डर पर सुरक्षा के लिए जो ड्रोन खरीदा गया, देश की सुरक्षा को खतरा में डाल करके उस ड्रोन को मंगा करके किसान के ऊपर ड्रोन से गोला बरसा रहा है आंसू गैस का। यह देशद्रोही सरकार है और सुप्रीम कोर्ट ने बता दिया।
लोग कहते हैं कि इनकी मांग जायज नहीं है।
ये जायज मांग तो मोदी ने खुद जब 2011 में कमेटी बनी थी, उस कमेटी का चेयरमैन मोदी था और उसने तय किया था कि एमएसपी की कानूनी गारंटी होना चाहिए, जिसका चेयरमैन मोदी था 2011 में। तो इसीलिए मनमोहन सरकार वो कमेटी बनी थी, इसलिए ही ये मोदी ने ही तो कहा था कि होना चाहिए। आज कैसे गलत हो गया? और फिर पिछले साल आंदोलन के दौर में जो किसानों के साथ उसने समझौता किया था, जो लिखित है, उसमें कहा था कि एमएसपी कानूनी गारंटी हम देंगे, हम कानून बनाएंगे, लेकिन अभी तक कहाँ बनाया उसको?
अच्छा, केंद्र सरकार से मांग आप क्या करते हैं?
हम केंद्र सरकार से मांग करते हैं कि जो ट्रेड यूनियन के लिए मजदूरों का 4 श्रम कानून लाया है उसको वापस ले लो, पुरानी पेंशन योजना को लागू करो, किसानों की जो समझौते हुए हैं उसको लागू करो। किसान और मजदूर जो एकता बनी है, इस एकता के माध्यम से हम राष्ट्रव्यापी आंदोलन चला रहे हैं। हमारी मांग है कि गरीबों के कर्जे को, किसानों के कर्जे को माफ़ करो, माफ़ करो। बड़े लोगों के जो कर्जे हैं कॉरपोरेट के, उसको आप माफ़ कर रहे हैं, वो गलत नीति है। इसलिए इन जन विरोधी नीतियों के खिलाफ हम इस आंदोलन को पूरे राष्ट्र में चला रहे हैं और आने वाले जो चुनाव हैं 2024 में, इसमें जन विरोधी सरकार को, राष्ट्र विरोधी सरकार को सत्ता से बाहर करना है, यह आंदोलन का मुख्य लक्ष्य है।
आप देख सकते हैं कि इसके पहले भी किसानों ने यहाँ पर धरना गर्दनी बाग धरना स्थल पर दिया था और आप आज हाथ में AIKMKS के लोगों ने बैनर लेकर गांधी मैदान से पूरा गोलाकार बनाकर ये लोग रैली दे रहे हैं। आपको बता देते हैं कि पूरा सुबह से लेकर अब तक ये लोगों ने धरना दिया है। क्या आप लोग इससे पहले भी धरना दे चुके थे, कोई निष्कर्ष नहीं निकला किसानों पर जिस तरीके से अत्याचार हो रहा है केंद्र सरकार की तरफ से, आप ऐसा मानते हैं, क्या कहेंगे?
हाँ अभी हाँ बिल्कुल, केंद्र सरकार मोदी जी लफाजी कर रहे हैं, जो कुछ भी बोलते हैं वो भी नहीं करते हैं। जैसे कि उन्होंने कहा था 14 में कि हम 2 करोड़ लोगों को हर साल रोजगार देंगे, लेकिन उनका ये लफाजी हुआ। उसी ढंग से काला कानून ला करके उन्होंने किसानों पर हमला किया। विद्युत विधेयक पार करके विद्युत उद्योग को अदानी अंबानी को देने के लिए, टाटा को देने की तैयारी में है। फलस्वरूप गरीब के घरों से बिजली चली जाएगी।
वो तो अपने स्पीच में भी कहते हैं कि हम किसानों की सरकार है, हम गरीबों की सरकार है।
वो झूठ बोलते हैं, वो अदानी अंबानी हैं। हम जो हमारे जो वो हैं, यानी उधर अमित शाह और मोदी जी और इधर अदानी और अंबानी, वो किसान और मजदूर का नहीं है। अगर होते तो 4 कोड नहीं लाते, अगर होते तो किसान के विरुद्ध काला कानून नहीं लाते। इसीलिए वो किसान मजदूर विरोधी हैं और उनको हम उखाड़ फेंकेंगे। और आज पूरे देश में बिजली वाले भी लड़ाई के मैदान में हैं।
चलिए धन्यवाद। तो आप देख सकते हैं पूरे गांधी मैदान को घेरा गया है किसान की तरफ से और यहाँ पर जो भी आपको एक विजुअल के माध्यम से आखिरी बार दिखा देते हैं कि गर्दनी बाग धरना स्थल पर हम इससे पहले गए थे और फिर इन लोगों ने धरना दिया था, लेकिन मांग पूरी नहीं होने के कारण आज का इन्होंने तारीख दिया था कि 16 फरवरी को हम दोबारा से धरना निकालेंगे, जो इन्होंने प्रोटेस्ट दोबारा से निकालने का काम किया और उसकी हमने जो भी खबर थी आपको विजुअल के माध्यम से दिखा दिया है। तो ये थी आज की रिपोर्ट। बाकी ऐसे और तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे और देखते रहे 24। मैं नंदन अपने सहयोगी पिंटू के साथ, धन्यवाद।